Easy to design में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे Tabledrivenpattern. पिछली लेक्चर में हमने सीखा था कोऑर्डिनेट सिस्टम कैसे इंसर्ट करते हैं। फेस सेलेक्ट कीजिए, sketch normal view, circle command की मदद से सर्किल ड्रॉ करेंगे जिसका diameter six M M, enter. यहाँ से यहाँ का dimension ten M M, enter, और यहाँ से यहाँ का dimension ten M M, enter. अब हम इसमें फीचर्स टूल अप्लाई करेंगे, तो फीचर्स पे क्लिक करें, एक्सट्रूडेड कट और एंड कंडीशन में थ्रो ऑल कीजिए और ओके कीजिए। अब हम यहाँ पर Tabledrivenpattern अप्लाई करेंगे। फीचर्स पे क्लिक करें, लीनियर pattern के नीचे इस एरो पे क्लिक करें और Tabledrivenpattern पे क्लिक करें। Tabledrivenpattern में आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम सेलेक्ट करना होता है और फिर फीचर्स, जिस फीचर्स को pattern करना चाहते हैं, और फिर कोऑर्डिनेट सिस्टम एक्स और वाई का वैल्यू आप यहाँ पे इनपुट कर सकते हैं, या फिर कोऑर्डिनेट सिस्टम एक्स वाई का वैल्यू टेक्स्ट फॉर्मेट में टाइप करके ब्राउज कर सकते हैं यहाँ से। पहले हम कोऑर्डिनेट सिस्टम एक्स वाई का वैल्यू यहाँ इनपुट करेंगे। तो पहले हम कोऑर्डिनेट सिस्टम सेलेक्ट करेंगे, तो हम ये कोऑर्डिनेट सिस्टम सेलेक्ट करेंगे। फीचर्स टू कॉपी वाले बॉक्स में क्लिक करें और सेलेक्ट कीजिए फीचर्स, तो हम एक्सट्रूडेड कट सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे एक्स और वाई का वैल्यू इनपुट कीजिए, तो हम x twenty M M enter करेंगे और y ten M M enter, x thirty M M और y ten M M enter. अब हम x ten M M enter करेंगे और y twenty M M enter, x twenty M M enter और y twenty M M enter, x thirty M M enter और y twenty M M enter.
तो देखिए यहाँ पे प्रीव्यू दिखाई दे रहा है कि Tabledrivenpattern apply हो रहा है। ओके कीजिए। ये देखिए Tabledrivenpattern apply हो गया। दूसरा, हम टेक्स्ट फॉर्मेट में कोऑर्डिनेट सिस्टम एक्स और वाई का वैल्यू इनपुट करेंगे, टाइप करेंगे और फिर इंसर्ट करेंगे। तो हम इसे मिनिमाइज करेंगे, राइट क्लिक करें, new text document, double click करें और x का वैल्यू सिक्सटी कॉमा y का वैल्यू फिफ्टी, x का वैल्यू सेवेंटी फाइव और y का वैल्यू सिक्सटी, x का वैल्यू एट्टी कॉमा y का वैल्यू एट्टी, x का वैल्यू सेवेंटी फाइव कॉमा y का वैल्यू नाइन्टी और इसे कंट्रोल एस कीजिए और यहाँ से कट करें। फीचर्स पे क्लिक करें, लीनियर pattern के नीचे इस एरो पे क्लिक करें और Tabledrivenpattern पे क्लिक करें। कोऑर्डिनेट सिस्टम में सेलेक्ट कीजिए यह कोऑर्डिनेट सिस्टम और फीचर्स टू कॉपी वाले बॉक्स में क्लिक करें और सेलेक्ट कीजिए एक्सट्रूडेड कट और यहाँ पे ब्राउज कीजिए। हमने डेस्कटॉप पे टेक्स्ट फाइल में न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के नाम से सेव किया था, इसे सेलेक्ट कीजिए और ओपन कीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक एक्स और वाई का वैल्यू टाइप हो गया और यहाँ पे प्रीव्यू दिखाई दे रहा है कि Tabledrivenpattern apply हो रहा है। ओके कीजिए। तो ये देखिए हमारा Tabledrivenpattern apply हो गया। बहुत आसान है, आप प्रैक्टिस करते रहें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।